आप कहते हैं कि आप एक पिता हो चुके हैं, आप एक बेटी के बाप हैं और जब आपकी बेटी के लिए गंदे गंदे गाने गाए जा रहे हैं तो आपको तकलीफ हो रही है। तो भैया हमको यह बताइए कि इन सारी चीजों की शुरुआत किसने की थी? शुरुआत तो आपने ही किया था ना। दूसरी चीज कि अब जब आप पिता बन चुके हैं तो अब आपके अंदर भी गंभीरता तो आ ही जानी चाहिए ना कि अब आपकी भी बिटिया बड़ी हो चुकी है। वो जब मंच पर आपको देखती होगी कि उसका बाप कैसे गंदे गानों पर नाच रहा है, इतना ही नहीं मेरी जैसी लड़कियों का नाम ले लेकर नाच रहा है, तो आपके बारे में क्या सोचती होगी। इन सारी बातों को भोजपुरी लोक गायिका नेहा सिंह राठौड़ ने बीते दिन अपने लाइव में कहा है। ऐसी ऐसी बातें जाने कितने लोग khesari lal Yadav और उनके समाज के लोगों के लिए कह रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि खेसारी और उनकी बेटी कृति पर आए हुए गाने को लेकर लोग अपनी क्या-क्या राय रखते हैं। कितने लोगों ने इन सारे विवादों की जिम्मेदार khesari lal Yadav को ठहराया है, तो कितने लोगों को लगता है कि पंकज सिंह ने खेसारी की बेटी के ऊपर गाना गाकर अच्छा नहीं किया। उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं झमाझम भोजपुरी। अब बात करते हैं भोजपुरी इंडस्ट्री में फैले khesari lal Yadav के विवाद की। khesari lal Yadav के विवाद को जैसे जैसे लोग सुन रहे हैं, सब लोग अपना अपना ओपिनियन दे रहे हैं। कुछ लोगों को लगता है कि खेसारी ने दूसरों के साथ जो किया है उनको भी अब वही मिल रहा है। यही बात नेहा सिंह राठौड़ ने भी कहा है कि आप जो बोइएगा आपको वही मिलेगा, तो अब आपको बुरा क्यों लग रहा है। वहीं कुछ लोगों का कहना है कि khesari lal Yadav अपनी हरकतों से हमेशा यह साबित कर देते हैं कि उनका बुद्धि ठेहुना में ही है। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि khesari lal Yadav ने एक बार खुद कहा था कि तोहो लोग तो जनते न बाला जाके हमने के बुद्धि ही जंगवा होला। ही जंगवा मतलब कि khesari lal Yadav के ठेहुना में। ऐसा उन्होंने तब कहा था जब पवन और खेसारी का एक बार पहले भी विवाद हुआ था। हो सकता है कि मेरी बात सुनकर खेसारी भक्तों को बुरा भी लगेगा, लेकिन मैं जो भी बताने जा रही हूँ या मैं खुद से नहीं बता रही हूँ, बल्कि khesari lal Yadav ने खुद ही साबित किया है। khesari lal Yadav से पूछा जाना चाहिए कि आप एक बात बताइए कि पंकज कोई पहली बार तो आपके लिए ऐसा गाना नहीं गाया था। इससे पहले भी khesari lal Yadav की बेटी के लिए यही पंकज एक साल पहले एक गाना गाया था जिसमें गाया था कि खेसरिया की बेटी सपनवा में आती है। तब आपने अपने नाम का ट्रेडमार्क करा लिया था और कहते फिर रहे थे कि यदि किसी ने मेरा नाम गलत तरीके से लिया तो मैं 25-25 लाख लगवाकर उसकी पूरी जिंदगी बर्बाद करवा दूंगा और उसकी सात पुश्तों को केस लड़ाता रह जाऊंगा। लेकिन यही khesari lal Yadav उस 25 लाख में से 1 लाख भी खर्च करके पंकज पर केस करके उसको कोर्ट कचहरी भेज दिए होते तो आज आपकी बेटी का नाम लेकर गाना गाना तो दूर, वह आपका नाम भी भूल जाता। लेकिन आपने ऐसा कुछ भी नहीं करा। आपने रंगदारी दिखाई और आपके दो चार चमचों ने उसको उठा लिया और लाइव आकर उसको थप्पड़ थप्पड़ मारा। आपको पता है उसका दुष्परिणाम क्या हुआ? उसका परिणाम ये हुआ कि बदनाम उसको होना था तो बदनाम आप हो गए। लोग ट्रोल उसको करते तो लोगों ने सबसे ज्यादा ट्रोल आपको किया।
उस समय भी सोशल मीडिया पर बहुत जमकर हंगामा हुआ था। बार बार कहा जा रहा था कि खेसारी के चमचों में दम नहीं है, वह इतने कमज़ोर हैं कि एक छोटे से कलाकार को चुपके से उठा कर लाते हैं और बंद कमरे में मार मार कर अपनी रंगदारी दिखाते हैं। और दूसरी बार क्या होता है कि वही पंकजवा आपकी बेटी पर कोई गाना गाता है, तब भी बहुत लोगों को पता नहीं होता है कि पंकज ने दूसरी बार आपकी बेटी पर कोई गाना गाया है। लेकिन आप लाइव आते हैं और रो रो कर एक बार नहीं बल्कि दो दो बार सबको बताते हैं कि पंकज सिंह नाम का कोई टुटपुंजिया कलाकार आपकी बेटी के लिए दोबारा गाना गाया है। और जिस वीडियो का व्यूज़ वह दस हज़ार भी नहीं जाता, सिर्फ़ आपकी वजह से ऐसे ऐसे गायकों के गाने पर व्यूज़ दस लाख चला जाता है। आप चाहते हैं तो इस पंकजवा का कोई औकात नहीं था, कोई सामर्थ्य नहीं था इसमें, आप इसको चुटकी में हिला सकते थे, लेकिन आपको तो यह सब करना नहीं था। आपको तो अपने 25 लाख में से एक लाख भी खर्च नहीं करना था, आपको तो बस नौटंकी करनी थी और लाइव आकर रोना था। अरे खेसारी जी, यह पूरी दुनिया जानती है कि आप लाखों में नहीं बल्कि करोड़ों में खेलते हैं। आपके आगे पीछे एक दो नहीं बल्कि दस बीस गाड़ियां चलती हैं। पूरी दुनिया जानती है कि khesari lal yadav यदि कोई गाना गाते हैं तो वह गाना देश भर में नंबर वन पर ट्रेंड करता है। यह हर कोई जानता है कि khesari lal yadav आरजेडी को कितना सपोर्ट करते हैं। अब आपके पास इतना कुछ है, आप इतने सक्षम हैं, आप इतने कैपेबल हैं, तब आपको एक छोटा सा चिरकुट गायक भला कैसे रुला सकता है? इसका मतलब तो साफ है कि khesari lal yadav कहीं ना कहीं जानबूझकर नौटंकी कर रहे हैं, और यदि नौटंकी नहीं कर रहे हैं तो आप कहीं ना कहीं ये साबित कर रहे हैं कि आप सच में ठेहुन बुद्धि ही हैं। और एक बात कि khesari lal yadav पहले ऐसे व्यक्ति नहीं है जिनकी बेटी पर गाना गाया गया है। इनके अलावा भोजपुरी के पावर स्टार पवन सिंह के बेटे के ऊपर भी गाना गाया गया है, जिनकी तो बेटी ही नहीं है। इतना ही नहीं, पवन सिंह ज्योति सिंह का जब तलाक का मामला चल रहा था तब भी कोई चिरकुट गायक पवन सिंह के लिए गाना गाया था। भाजपा सांसद और जुबली स्टार कहे जाने वाले दिनेश लाल यादव निरहुआ के बेटी के ऊपर भी गाना गाया गया है, लेकिन तब न स्टार पवन सिंह लाइव आए और ना ही जुबली स्टार निरहुआ लाइव आकर रो रो कर सबको बताएँ कि मेरी बेटी के ऊपर गाना लाया गया है। इसलिए इनका मामला ज्यादा बढ़ा भी नहीं था और विवाद वहीं पर खत्म हो गया था। और जो गायक पवन सिंह और निरहुआ के ऊपर यह सोचकर गाना गाया था कि हम ऐसे बड़े-बड़े कलाकार के ऊपर गाना गाकर रिस्की स्टार बन जाएँगे, उसको आज कोई जानता भी नहीं है। और खेसारी ने क्या किया तो khesari lal yadav ने पंकज सिंह को रिस्की स्टार बना दिया। जिस पंकज को उसके गांव में लोग जानते भी नहीं होंगे, आज उसी पंकज को पूरा देश जानने लगा है। आपको पंकज सिंह से इतनी ही दिक्कत थी तो आप चुपचाप थाने में चले जाते और पंकज के नाम से एक एफआईआर कर देते। अरे सब जानता है कि khesari lal yadav जैसे इतना बड़ा कलाकार जब एफआईआर करता तो उस पर तुरंत एक्शन लिया जाता। तो सब जब कुछ आपके हाथ में ही था तब आप इंस्टाग्राम पर एक दिन नहीं बल्कि दो-दो दिन लाइव आकर क्यों नौटंकी कर रहे थे? जो लोगों को आकर बार-बार बता रहे थे कि यह लड़ाई अब राजपूत और यादव की हो गई है। कभी-कभी तो लगता है कि khesari lal yadav ये सब जानबूझकर कर रहे थे और पूरी लड़ाई को जातिगत लड़ाई बना दिए। खैर, इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं ऐसे ही किसी नई वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।